तो गाइस, गौतम अडानी ने होलकम ग्रुप जो है उसके साथ जो एसीसी की जो डील है, एसीसी और अंबुजा सीमेंट की जो डील है उसे पक्की कर ली है लगभग 10.5 बिलियन डॉलर्स में। और ये ज़बरदस्त सक्सेसफुल डील होने के बाद आपको दिख रहा होगा आज कि जो UltraTech सीमेंट है, श्री सीमेंट है, इसमें एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिल रही है। तो ऐसा क्यों है? Ultratech के फ्यूचर प्रोस्पेक्टस क्या हैं? क्या Ultratech आने वाले समय में जो आप कह सकते हैं एक लीडरशिप की पोजीशन है सीमेंट सेक्टर में वो खो देगा? गौतम अडानी ने एक्सपेंशन को लेकर के क्या कहा है, और as a investor, as a retail investor आपको और मुझको क्या चीज़ें अपने माइंड में रखनी चाहिए। और आज जब मैं वीडियो बना रहा हूं आपके साथ, 3% से ज़्यादा ये स्टॉक गिरा हुआ है। तो अपन देखेंगे दोस्तों कि आखिर ये जो गिरावट दिखा रहा है अल्ट्राटॉक्स, Ultratech का सीमेंट, बेसिकली मेनली मैं इसी स्टॉक में बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amitabh Mishra और आज बात करने वाले हैं हम लोग UltraTech सीमेंट के ऊपर। तो दोस्तों, जब ये वीडियो मैं बना रहा हूं आपके साथ, आपको मैं लेके चलता हूं कि अभी गिरावट कितनी हो रही है। देखिए अभी लगभग 2 बज रहे हैं और जो UltraTech सीमेंट है देखिए 3.12% की गिरावट दिखा चुका है, 3.12% की गिरावट दिखा चुका है। और आपको पता है ये क्यों दिखा रहा है, क्योंकि जो ये कह लीजिए जो बिड भी है दोस्तों वो इन्होंने भी लगाई थी, जेएसडब्ल्यू के सज्जन जिंदल जी, इन्होंने UltraTech सीमेंट ने भी बिड लगाई थी, लेकिन आखिर में बाजी किसने मारी? अडानी जी ने। 10.5 बिलियन डॉलर में उन्होंने ये डील एक्वायर की है। आप देखें इधर लिखा है Adani buys Ambuja ACC for 10.5 billion dollar, ठीक है, साढ़े दस बिलियन डॉलर की ये डील रही है। अगर हम आगे देखें तो आप देखिए इधर पढ़िए इसको, इसमें कहा गया है that I am delighted that the Adani Group is acquiring our business in India to lead its next era of growth. Jan Gensac ये सीईओ हैं होलसिम लिमिटेड के इन अ स्टेटमेंट। ये स्विट्जरलैंड बेस्ड एक कंपनी है दोस्तों। अब आप देखिए जो अंबुजा सीमेंट और एसीसी है ये कितनी बड़ी है, आप कह सकते हैं एज ए कंपनी। तो देखिए Ambuja cement limited and ACC limited currently have a combined installed production capacity of 70 million tons per annum. 70 million ton per annum की दोस्तों इनकी अलग से कैपेसिटी है। इनके पास 23 सीमेंट प्लांट है, 14 ग्राइंडिंग स्टेशन है, 80 रेडी मिक्स कंक्रीट प्लांट है और 50,000 से ज़्यादा के आप कह सकते हैं चैनल पार्टनर है अक्रॉस इंडिया। और इसके साथ ही ये इंडिया की दूसरी, इन दोनों का आप मिलाएंगे, इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी सीमेंट मैन्युफैक्चर कंपनी है। और आप एक बात समझिए कि गैप कितना बड़ा है पहले और दूसरे में। आपको मैं उसका एक थोड़ा सा आपके लिए ग्लिम्स आपको मैं इस आप कह सकते हैं डेटा से देना चाहता हूं। आप देखें इधर Ambuja Cement ACC have a capacity of 70 million ton per annum. UltraTech Cement has capacity of 119.95 million tons per annum. आप कह सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली दुगनी, दुगनी कैपेसिटी में काम कर रहा है अभी कौन? UltraTech सीमेंट, एसीसी और अंबुजा दोनों कंबाइंड। तो क्या आने वाले समय कोई बहुत बड़ा थ्रेट दिख रहा है UltraTech को? क्योंकि देखिए आप समझिए ये कौन से ग्रुप ने इसे खरीदा है, एक्वायर किया है? अडानी ग्रुप, जिनके पास क्या है दोस्तों, जिनके पास है पोर्ट्स, जिनके पास है एयरपोर्ट्स, जिनको कह सकते हैं आप, जिनके इनके पास, और एयरपोर्ट जब मैं कहता हूं तो कोई छोटे मोटे नहीं दोस्तों, मेजर एयरपोर्ट्स इंडिया के आज के समय में अडानी ही हैंडल कर रहे हैं। ऐसे समय में कह सकते हैं आप इतनी बड़ी सीमेंट पावर आना, ये एक आप कह सकते हैं ज़बरदस्त न्यूज़ है अडानी ग्रुप के निवेशकों के लिए और खुद गौतम अडानी के लिए। ठीक है, देखिए जो ये जिस तरह की इन्होंने ये आप कह सकते हैं बिड लगाई, एक्वायरमेंट किया, ये मैं बता रहा हूँ आपको एसीसी अंबुजा के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। लेकिन देखिए सिर्फ हरा हरा कुछ नहीं है, मैं आपको बताऊंगा कि कुछ प्रॉब्लम क्या है इसमें। आप देखिए इधर, The Adani family, through an offshore special purpose vehicle SPV, said it has entered into definitive agreement for the acquisition of Switzerland-based Holcim Limited's entire stake in Ambuja Cement and ACC Limited. अब देखिए जो होलसिम है इसका कितना स्टेक था, तो देखिए its subsidiary holds 63.19% in Ambuja Cement and 54.53% in ACC. तिरसठ दशमलव एक नौ प्रतिशत अंबुजा सीमेंट में था और चौवन दशमलव पाँच तीन प्रतिशत एसीसी सीमेंट में था। लेकिन देखिए जो एसीसी का चौवन दशमलव पाँच तीन परसेंट है ना, ये पचास परसेंट इसका अंबुजा के थ्रू ही आता है। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि एक बहुत ही बड़ा कह सकते हैं स्टेक था होलसिम ग्रुप का जो अब अडानी जी के पास जा चुका है। ठीक है, अब लोगों का ये मानना है कि भाई क्या करेंगे अडानी। अडानी जी ने तो ये कहा है कि मैं, मैं आने वाले पाँच सालों में जो इसका कह लीजिए जो कैपेसिटी है ये डबल कर दूंगा। तो इसको लेकर के जो सीमेंट एक्सपर्ट हैं उनका क्या कहना है, आप देखें, expect a lot of competition between Adani and UltraTech going ahead. Adani और UltraTech के बीच एक बहुत बड़ी कंपटीशन आपको आने वाले समय में दिख सकती है। ठीक है, ये है दोस्तों cement sector head Sanjay Ladiwala, expert हैं ये। देखिए, how do you see the number one cement company in India UltraTech responding to Adani Holcim deal? Kumar Mangalam Birla was looking to divest stake in certain plant. How do you see UltraTech responding now? हर देखिए हर के दिमाग में यही बात चल रही है कि अब आगे क्या, UltraTech अब अपनी के लिए जो लीडरशिप पोजीशन है उसे बचाने के लिए क्या कदम उठाने वाला है। तो देखिए, well firstly the Adani statement about doubling capacity in five years. मैंने आपसे कहा था अडानी जी ने कहा है कि भाई मैं डबल कर दूंगा capacity. This is not an easy task.
We are talking about close to 70,000 ton, and it is and is not a joke. The amount of raw material accumulation which is involved, the capacity to be put in the physical movement of the capacity, I very much doubt in the past, I do not think anybody has been able to do that kind of expansion. ये बहुत बड़ा एक्सपेंशन है। जिस तरह की आपके लीजिए रॉ मटेरियल चाहिए, जिस तरह की इनके पास क्या चाहिए दोस्तों, अ, कह लीजिए मूवमेंट चाहिए, जो ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, ये this is not a joke. आप 5 साल में डबल करने की बातें कर रहे हो। देखिए कई लोग ये कहेंगे, और जो मुझे भी लगता है अडानी है तो मुमकिन है अभी, ठीक है, क्योंकि जिस तरह से इनके पास, जिस तरह की इनकी होल्डिंग्स हैं, मुझे नहीं लगता अगर ये, क्योंकि देखिए कंजम्पशन के पास कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, पोर्ट्स हैं इनके पास, अ, आप कह सकते हैं एयरपोर्ट्स हैं, और आने वाले समय जिस तरह से एक्सपैंड कर रहे हैं, और मुझे लगता है कोई इनके और जो ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट्स हैं इनके पास, तो आने वाले समय में इनके पास बहुत ऐसा कह लीजिए आप, अ, ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, पोर्टफोलियो है, और शायद आने वाले में ये खुद और भी ऐड करेंगे, जिससे इनकी सीमेंट एक्वायर जो इन्होंने एक्विजिशन की है, बहुत बड़ा फायदा नहीं होगा। और देखिए सिर्फ इंडिया में नहीं, देखिए जो चाइना है 7 गुना ज़्यादा सीमेंट की कंजम्पशन है उसकी इंडिया से, और ये चीज़ कह लीजिए आपको अडानी जी ने भी कही अपने स्टेटमेंट में, और उनका एक बहुत बड़ा जो कह लीजिए बिजनेस वो देख रहे हैं या एक मार्केट देख रहे हैं वो चाइना है। मानता हूँ वहाँ बहुत बड़ा स्लो डाउन हो रखा है, जो अभी अभी जो, अ, कोविड लॉकडाउन है वो खुलने जा रहा है, 15 मई से ये बातें चल रही हैं, और अगर वापस से चीज़ें ठीक होती हैं, भारत के सामने एक बहुत बड़ा बाजार रखा है। कहाँ आप क्या देख सकते हैं इंडिया, आप कह सकते हैं चाइना। और जब तक देखिए मोदी गवर्नमेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चर में एक ह्यूज Investment तो जारी ही रहेगा और सीमेंट सेक्टर को बहुत बड़ा फायदा होगा। लेकिन देखिए, अ, अ, नितिन गडकरी जी ने कहा था कि सीमेंट कार्टेल बना लेते हैं और प्राइस को रेगुलेट करते हैं। अब देखना ये होगा कि अडानी की अंबुजा एसीसी की जीने लेने के बाद इस चीज़ का क्या चीज़ें और बद से बदतर होती हैं या चीज़ें थोड़ी अच्छी होती हैं दोस्तों, ठीक है। और अगर हम आगे देखिए तो देखिए ये भी यही कह रहे हैं कि भाई साहब yes over a period of year they will look to do that and they will try to match UltraTech in size. Today is about to double. They are about 120 million ton versus Holcim's 70 million ton. So they will try to match their capacity. I doubt very much whether it could done in 5 years. देखिए सब यही कह रहे हैं कि ये मैच तो कर लेंगे, लेकिन ये बहुत बड़ा डाउट है कि आने वाले 5 सालों में हो जाएगा। तो देखिए UltraTech से मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे एज ए इन्वेस्टर अगर जिस लेवल में अभी ये ट्रेड कर रहा है इट्स अ वेरी गुड। आपको याद होगा जब बिरला ग्रुप ने कहा था कि हम पेंट सेक्टर में आएँगे, एशियन पेंट्स बहुत बुरी कदर गिरा था, लेकिन आज उसकी रेट देख लिए, इतनी ज़्यादा पिटाई होने के बावजूद या इतनी नेगेटिविटी क्रूड ऑयल की इतनी कह सकते हैं इतनी ऊँचे ट्रेड वैल्यू में ट्रेड करने के बावजूद एशियन पेंट्स जो एक लीडरशिप कंपनी है वो कतई नहीं गिरी दोस्तों। और जिस तरह एशियन पेंट्स है ना पेंट सेक्टर में, UltraTech भी उसी तरह की काम करती है।
अब देखना अपने को ये होगा कि आगे कैसे भविष्य होगा, लेकिन अगर आप एक लॉन्ग टर्म निवेशक हैं, UltraTech सीमेंट इन स्तरों में 5000, between 5000 to 6000, it's a very good company for a longer term. देखिए शॉर्ट टर्म में हिकअप जरूर हो सकते हैं, लेकिन UltraTech ऑलरेडी ऊपरी स्तर से बहुत ज़्यादा गिर चुका है और न्यूज़ फ्लो के कारण कभी भी कोई बड़ी गिरावट होती है वो ज़्यादा देर तक टिकती नहीं है। हाँ, अगर बाजार पूरे बाजार ही गिरेंगे तो UltraTech कोई ऐसा अछूता स्टॉक नहीं रहेगा जहाँ गिरावट ना हो, लेकिन मुझे लगता है डाउन साइड यहाँ से उतना ज़्यादा नहीं है और लॉन्ग टर्म के लिए UltraTech it's a very good bet. तो यदि आपको ये पूरी एनालिसिस पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।